नवस्कार मित्रों यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम हिंदी साहित के इतिहास के प्रीवियस एर कोश्चन का नेक्स पार्ट लेकर आए हैं यदि आप यूपी टीजीटी पीजीटी यूजी सिनेट जे आरेफ हिंदी साहित आद यन किसी विराज के हिंदी अध्या-पाक तथा हिंदी साहित कोई भी तयारी कर रहे है तो इसको आवस्च देखें और यदि वीडियो पसंद आयो लाइक करें और आपने सबसे पहले notification मिल सके चलिए आधिक समय ना लेते हुए इस class की शुरूआत करते हैं आधिकल से संबंदे 130 प्रश्ण हल कर चुके हैं चलिए आज हम 130 प्रश्ण के आगे हल करते हैं चलिए शुरू करते हैं प्रश्ण है अप ब्रश्ण में दोहा काव फरमफरा का आरंव किस कवी ने किया है बिकल्प है हेमचन दूसरा बिकल्प है जो इंदू तीसरा है धनपाल चौता है शोमनात दोस्तों इन में से है बिकल्प भी सही है जो इंदू बिकल्प भी जो इंदू सही है अपभरद्ण में दोहा काव परंपरा का आरभ जो इंदू ने किया है इसकी ब्याक्या भी देख लेते हैं प्रमत प्रकास को परमप्यासु कहा जाता है चलिए आगे देखते हैं योगशार जहां या अध्यात्मिक गृंध है वही पर्मात्प्रकास आत्मा अात्मा पर्मात्मा द्रभ गुंड कर्म पापुन्ड परम समाद इत्यादिका भी वराड़न करता है जो इंदु को योगिंद्र भी कहा जाता है अगला प्रश्न है निम्न लिखित में से कौन बीर गाथा काल की रचना नहीं है निम्न लिखित में से कौन बीर गाथा काल की रचना नहीं है तो इन में से भक्त माल बीर गाथा काल की रचना नहीं है ये भक्त माल जो की नाबादास की रचना है ये रचना है भक्ति काल की रचना है भक्तमाल भक्तिकाल की रशना है चलिए इसकी व्यक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष का शुमेरु कहा गया है भक्तमाल में तुलसी दास जी को भक्तमाल का शुमेरु कहा गया है शंदेश रासक अब्दुल रहमान की रशना है और जै मयंक जस चंद्रिका मदुकर भट की रशना है अगला फ्रसना इनमें से कौन सा कभी आधिकाल का नहीं है चंदबर दाई है जिनकी रशना है प्रतवी राज रासो जगनिक भी हैं आधिकाल के इनकी रशना है परमाल रासो परमाल रासो को आलाखंड भी का जाता है दलपद वीजे भी हैं और इनके अलावा विकल्पसी नावादास जो की इसके पहले भी हम देख चुके हैं नावादास भक्तिकाल के कभी हैं इसकी ब्याक्या भी देख लेते हैं नावादास भक्तिकाल सगुर्ण भक्तिकाबिदारा के कभी थे ये अग्रदास जी के सिस्थे नावादास अग्रदास जी के सिस्थे इन्हों नावादास ने अश्टयान की रशना स्रंगार भक्ति अथवा रशिक भावना को लेकर की यह तुलसी दास के समकालीन थे बिकल्प में दिये गए अनकवी आधिकालके हैं इनके अलावा अनकवी आधिकालके हैं तरश्ण है 134 इनमें से कौन सी रश्णा आधिकालकी है इनमें से कौन सी रश्णा आधिकालकी हैं दोस्तों बिकल्पे सूर सागर सूर दास की रश्णा जो कि ये भक्तिकाल की सगुन काविधारा के प्रश्टबगतिकवी हैं और आप सवी जानते ही होंगे जो कि साधुकड़ी भासा में है और विद्यपती दोस्तों सूर अन्हाद का好吃 किरश्णा बीद्धाफाटी की पादावली अदिकल के कवी हैं जोकि उत्तरistine के बारे में इश्ट्राफ़ेक्ट जान जान लेते हैं बेअले तोस्तों इसकावी के बिद्ध्याफ़ेक्टी हैं अगला फैक दोस्तों इसकी ब्याख्या भी देख लेते हैं पदावली आदिकाल की रश्णा है जो की मैतलिभासा में है बिद्यपती द्वारा रचित क्रश्ट भक्ती विश्यक संगार रश्य से परिपूर है इसमें राधा क्रश्ट की प्रेम लीलाओं का वार्ण किया गया है सूर सागर बीजग तथा ध्रमर गीद भक्तिकाल की रश्णा है 135 नमबर प्रश्णा है आदिकालिन साहित का प्रमुक रश्णा है इसमें बीर रस का वर्णन बहुत मिलता है तो इस प्रश्ण का उत्तर बीर रस बीकल्प डी सही होगा चलिए इसकी ब्याख्या भी देख लेते हैं आधिकाली इन साहित का प्रमुक रस बीर रस है अनितत्य भी देख लेते हैं आचार रामचन सुक्लोय ने आधिकाल का नाम बीर गाता का नाम रखा है इस नामकरां का अधार इस्तवस्ट करते हुए लिखते हैं आधिकाल की इस दीर्ग परमपरा के बीच प्रथम डेड़ सब वर्स के भीतर रचना की किसी विशेश प्रवत्ति का निश्चय नहीं होता धर्म नीती स्रंगार बीर सप्रकार की रचना दोहों में मिलती हैं राजा स्रिक कभी अपने आस्वराइदाता राजाओं के फ्राकरम पूंड गाथाओं का वाड़न करते थे इस काल की प्रधान प्रवत्ति बीरता की थी अर्थात इस काल में बीर गाथात्मक गरंथों की प्रधानता रही अगला प्रश्णा है विद्यापति ने कुल कितने गरंथों की रश्णा की है विद्यापति की अधिकांस रश्णा संस्क्रत एवं अवहट में हैं कीर्थिलता और कीर्थिपता का इनकी अवहट भासा में रश्णा है इनकी कीसरी रश्णा है पदावली जोकी मैथली भासा में जिसकी भासा मैथली है इनमें कीर्थिपता का अभी तक संपादित धोकर प्रकासित नहीं होए कीति लता यतिहासिक महत्त का छोटा सा प्रबंध है कीति लता की भासा आवहट है विद्यापति ने इसे कहाणी कहा है विद्यापति ने इसे कहाणी कहा है पदावली विद्यापति के जस्ट का अधार है दो तो इनके विख्यात का अधार है पदावली इनकी अनरचनाई भी देख लेते हैं, भू परिक्रमा, इसके बाद पुरुस परिच्छा, लिखना वाली, सैव सर्वस्त सार, गंगा वाक्या वाली, इसके बाद दान वाक्या वाली, दुर्गा भक्ती तरंगणी, विभाक्षार, वर्षक्रत और गया पतन, इसके बाद गो सुरच्ष वीजय इनका फुरसीद नाटा का इस प्रकार इनके कुलग्रंतों की जंख्या 14 मानी गई है विद्यापती के पद किस भासा में रचित हैं विद्यापती के पद मैतली भासा में रचित हैं प्रश्न 138 दान वाक्या वली के रश्नाकार है बिध्यपति दान वाक्या वली के रश्नाकार बिध्यपति है त्रश्ण 49 न 149 विद्याफती किस भासा के कवी थे विद्याफती दोस्तों प्रमुक्ता मायतली भासा के कवी थे दोस्तों और इनके अलावा मायतली भासा के अलावा दोस्तों संस्कत भासा में और औहट भासा में भी इन्होंने रचनाय की हैं जोकि हम इससे पहले भी दरख चुके हैं तो इस त्रश्ण का उत्तर होगा है मैंतली भाषा के क्रविटे त्रश्न 140 विद्य पती कौन सी रश्ण अभीतक्ठ संपादी थोकर फ्रकासित नहीं हुई दोस्तों इस द्रश्ट का उत्तर विकल्प भी केटी पता का सही है जो कि यह आउःट भासा में है और केटी लता भी आउःट भासा में है और विद्यापती की पदावली दोस्तों मैथली भासा में है प्रश्णा 141 विद्यापती को क्रश्ट भक्तों की परमपरा मेना समझना चाहिए यह इनमें से किसका कथन है विद्यापती को क्रश्ट भक्तों की परमपरा मेना समझना चाहिए यह कथन दोस्तों अचारामचन सुक्ल का है इन्होंने ही माना है विद्यापति को क्रश्ट भक्तों की परमपरा मेंना समझना चाहिए ये कतन है अच्छा रामचन सुकल का आता विकल्प भी अच्छा रामचन सुकल सही है इसकी ब्याक्या भी देख लेते हैं अचारामचंद सुक्ल ने अपने साहित इतियास गुरंत हिंदी साहित का इतियास में लिखते हैं कि विद्यापती को क्रश्ट भक्तों की फरंफरा में ना समझना चाहिए इनके अन्य फैक्ट है विद्यापति के संदर्व में अचार आमचन सुकल की मानता है जो की इस्तरकार है देख लेते हैं विद्यापति के पद अधिक्ता संगार के ही है जिनमें नाईका और नायक राधा करश्ट है अगला फैक्ट है जिस रशना के काराण विद्यापति वज़े से इनको पाधि प्राप्त हुई थी अगला फैक्ट है विद्यापति सयोग थे उन्होंने पदों की रशना संगार काव की दरश्ट से की है भक्ति रूप में नहीं अच्या रामचन सुखल का बहुत प्रसिद्ध पतन है देखते हैं अध्यात्मिक रंग के चस्में आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं उन्हें चड़ा कर जैसे कुछ लोगों ने गीद गोविन के पदों को अध्यात्मिक संकेत बताया है वैसे ही बिद्ध पती के इन पदों को भी दोस्तों गीद गोविन जैदेव की रशना है रशना 142 रशना बिद्ध पती इनमें से किस रशना के आधार पर मैथिल कोकिल कहला है तो इस त्रश्क का उत्तर होगा मैथिल कोकिल पदावली के आधार पर कहला है जो कि ये मैथिल भासा में है इसलिए बिद्ध पती पदावली रशना के आधार पर मैथिल कोकिल कहला है चलिए इसकी ब्याख्यवी देखते हैं अचारामचन सुक्ल ने हिंदी साहित का इतियास में लिखा है कि जिसकी रशना के काराण बिद्ध पती मैथिल कोकिल कहला है वो इनकी पदावली है इन्होंने अपने समय की प्रचलीत मैथिली भासा का बेवहर किया है विद्ध पती के पद अधिक्ता संगार के ही है जिन में नाइका और नायक राधा करशना है अगला प्रचना 143 विद्ध पती को मैथिल कोकिल की उपाद निमन लिखित में से किस रशना पर दी गई दोस्तों फिर इस रशन का उत्तर भी बिगल्प डी पदावली सही होगा विद्ध पती को मैथिल कोकिल की उपाद पदावली प्रचना पर दी गई दोस्तों कीर्टिलता और कीति पताका ओहट भासा में है और गीत गोबिन की रशनकार जैदेव है जैदेव है गीत गोबिन की रशनकार अगला प्रशने काम भाव और सरीर का सांदर उनके यहां उत्साव रूप में है विद्यापत के संदर्व में यह कथन किसका है दोस्तों काम भाव और सरीर का सांदर उनके यहां उत्साव के रूप में यह कथन है राम सरूप चतुरवेदी जी का है चलिए इसकी ब्याख्या भी देख लेते हैं राम सरूप चतूरवेदी ने अपनी पुस्तक हिंदी साहित और समेदना का विकास दोस्तों इसका प्रकासन 1886 में हुआ है विद्यपत की संदर्व में लिखते हैं काम भाव और संदर्व के संदर्व उनके यहां उत्सव रूप में हैं इसलिए चिर परिचित होते हुए भी वे चिर नमीन है अगलाब प्रश्ण है देशिल भाइना सबजन मिठा ये प्रसिद पंक की किसने कही है पदावली से लिग गई है जो कि पदावली मैथली भासा में लिखी हुई है उकती विद्यपती की पंक है जिसका आर्थ है अपना देश या अपनी भासा सबको मीठी लगती है पंकियों का आर्थ है अपना देश या अपनी भासा सबको मीठी लगती है यही जानकर मैंने इसकी रशना की है मैथिल कोकिल विध्यापती का पूरा नाम विध्यापती ठाकुर था अगला प्रश्ण एक सो चियालिस देशिल वैना सब जन मिठा तै तैसन जपों और हट्टा ये कावी फंकियां किस आधिकालिन की रश्ण हैं दोस्तों ये फंकिया विद्याफती की फंकियां है प्रश्ण अगला 147 इसने इनमें से कौन सका भी आभिनाई जैदेव की उपाद इसे विभूसी थाई दोस्तों आभिनाई जैदेव विद्याफती को कहा जाता है अभिनाई जैदेव विद्याफती को कहा जाता है द्याक्या है विद्यापति ने ओइन्वार राजवन्स के विभिन आस्राय दाताओं के सानरचण में गीत रचे इनके गीतों के भाव वैसे स्टेयों माधूर गूर से त्रभावित होकर विद्यापति को अभिनाव जय देव की उपाद की प्रश्ण आसकता है कि अभिनाव जय देव नाम से जाना जाता है तो इसके पहले भी देख चुके हैं विद्यापति को अभिनाव जय देव नाम से जाना जाता था अभिनाव जय देव उपाद दोस्तों विद्यापति को महाराजा सिरु सिंग ने दी थी कि कि प्रश्ण न 109 बीद्यापति कि से अश्रित कभि थे विद्यापति कि से क्वृत को थे हैं 10 अधा तो सपलाओ तो ग जिसेन आताईसा blaming कि यहां रहे थे इस लें इस प्रश्ण को ओने हटा दिया गए था। दोस्तों इसकी वे अख्य देख लेते हैं। और जित्रकार है लियुद्यपति मितला निवासी थे वैश्नों महाजन। पदावली के संग्राइक कार ने रिखा है। यह महाराज कभी कंठार पंचानन तथा अभी नहीं जैदे उनाम से जाने जाते थे जब दिल्ली के बादसा महाराज शिवशिंग को कैद कर अपनी राजधानी ले गए उन्हें चिरकाल के लिए कारा वरुण वरुद कर रखने का विचार किया गया तो उस समय अपने स्वामी की दैनी दसा से सुप छुपद होकर महा कभी विद्यापती भी दिल्ली पहुँचे और मादक रश्णाओं से समराट को मुद कर अपने महाराज की मुद्धी करा ली विद्यापती राजा हर्शिंग के पोत्र नर्शिंग के राजा सरीत रहे विद्यापती हर्शिंग के पोत्र नर्शिंग के राजा सरीत रहे परशिंग की अग्यां से विद्यापति ने विभाक शार नामक ग्रंथ की रशना ग्रंथ लिखा विभाक शार नामक ग्रंथ लिखा जिसमें उत्तरा दिकार एम दाय भाग की विवस्ता दी गई तत कालिन सासक इब्राहिम सा के सासन की दुर ब्यवस्ता की उन्होंने अपनी कीर्टी लता में कट आलोचना की विद्यापति कीर्थ सिंग के भी आशरित कभी थे जिनके यस गान में कीर्थ लता की रशना की अताहिस त्रस्ट के तीन विकल्प सही हैं दोस्तों इस प्रस्ट को खटा दिया गया था चलिए अगला प्रस देखते हैं ह। प्रस्ट ने कौन सा नाम पंथी सादकों में सामिल नहीं है तो दोस्तों इसमें आफ़सं सी कर्णफा सिद्चों की कर्णफा सिद्ख कभी हैं सिद्धों की संख्या आप सभी जानते ही होंगे सिद्धों की संख्या 84 है और नातों की संख्या 9 मानी जाती है तो इस त्रश्ट का उत्तर है विकल्थ सी कंढ़ापा सही है नात शाहित के विकास में जिन कवियों ने योगदान दिया उन में चुलंगी नात, पुपी-चंद, चुनकर, नात, भरतरी, चलंदृपा आद प्रसिद्ध है नात शाहित के कवियों के नाम अलग-अलग विदोन, अलग-अलग रोपों में दिये है त्रश्न है आधिकाल के अंतरगात सरहपा लुईपा आधि कभी किस साहित से संबंध है दोस्तों सरहपा लुईपा आधि कभी सिद्ध साहित से संबंधित है विकल्पसी सही है सिद्ध साहित सरहपा को हिंदी का प्रथम करी राहुल संकरते निमाना सरहपा का समय है दोस्तो और इंकी रचना है दोहा कोस इनकी रचना है इनकी सिस्स का नाम-ता शब रप दोस्तों इनके सिट्ध के नाम था सरहपा रश्ण 52 dwa आइं दिननले में से किसका सम्भंध सिद्ध साहित से तो दोस्तों सिद्ध साहित से सरहपा के संब्सक्रीपा भीने हैं गोपी-चंद साहित से संब्धित नहीं है दोस्तो सरहपा इससे पहले भी देख चुके हैं सबरपा की बात की जाए तो सबरपा सरहपा के सिस्थे इनकी रचना है चरिया पद इनकी रचना है प्रशन है सरहपा का संबंद निम्न में से किस से है चरासे सिद्धो में इन्हें इन्दीक का प्रत्म कभी माना जाता है इन्दीका प्रत्म कभी राहुद सांकर्टैनने माना है तो यह सिद्ध साहित से संबंद ए еще यूह के नाइद पंस के प्रणेता हैं थ्रस defer vara 155-े प्रणेत था हैborn आइद के पर अधिनाथ है और सिंह पंड के प्रणेता रट पर आधिनाथ है चलिए इसके विकืुर आधिनाथे योगिक प्रणेता आधिनांता है योगिक संप्रदाई का उद्धाई हुआ योगी क्रियों के उद्धार के लिए नात संप्रदाई के संस्ताफक आधिनात को यानि कि भगवान संकर का उतार माना जाता है इस संप्रदाई में नव नातों में गोरक नात जो जो लेंदर नात कारियन नात गहिनी नात चरपट नात नागनात भात्रनात और गोटी चंदनात को मुख्ध माना जाता है अगला प्रश्ण है नौ नातों में इनमें से कौन समलीत नहीं है दोस्तों बिकल्पसी सही है देवसेन, देवसेन की रश्णा है श्राव का चार श्राव का चार देवसेन की रश्णा है इसका समय है 933-12 जो कि हिंदी की प्रथम रश्णा माना जाता है इसकी ब्याख्या भी देख लेते हैं गोरक नात, नाकार जुन तथा जड़ भरत नौ नातों में शमलीत किये जाते हैं जबकि देवसेन, आदि कालिन, जैन कभी है देवसेन, जैन कभी है इनकी रश्णा है श्राव का चार देवसेन की प्रमुक्रती है नौ नातों में रामकुमार वर्मा के अंसार ये हैं और गोरच, सिद्धान, संग्रक के अंसार हैं देख लेते हैं रामकुमार वर्मा के अंसार आदिनाथ, मत्सेंद्रनाथ, गोरकनाथ, गाहिंडीनाथ, चरपटनाथ, चौरंगिनाथ, जौलेंद्रनाथ, भालत हरी, गो पीचन और गोरच, सिद्धान, संग्रक एंसा, नागा अर्जुन, जड़वरत, हरिष्चन, सत्तिनाथ, भीमनाथ, गोरशनाथ, चरपट, जलंदर, मलिया अर्जुन आगी है। अगला प्रशन है, नाथों की संख्या कितनी मानी गई है, नाथों की संख्या 9 मानी गई, विकल्प D सही है, और सिद्धों की संख्या 84 मानी गई है। नाथ पंद के प्रवरतक कौन है, नाथ पंद के प्रवरतक दोस्तों, इसमें विकल्प B और C सही है, इसमें दो विकल्प सही है, विकल्प C गोरक नाथ और विकल्प B मत्सेंदर नाथ, चले बेख्या भी देखते हैं, नाथ पंद के प्रवरतक मत्सेंदर नाथ तथा गो कि नात्पंत के चलाने वाले मचंदर नात के नाम से वीचाने जाते तथा गोरक नात माने गए हैं इसी पूस्तक में गोरक नात का परिच्चा देते हुए वताया गया है गोरक नात नात साहित के आरंब करता माने जाते हैं, धाता भी है कि मत्सेंद्र नात गोरक नात के गुरु थे, ऐसा माना जाता है, गोरक नात से पहले अनेक संप्रदाय थे, जिन सबका उनके नात पंत में बीलाई हो गया, प्रशन है, नात संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, नात संप पनके प्रवार तक गोरकनात है और प्रश्ण है गोरकनात के गुरु का नाम बताईए और प्रश्ण 169 गोरकनात के गुरु का नाम बताईए गोरकनात के गुरु का नाम मत्चेंद्रनात है दोस्तों आप सभी से रेक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और और प फिर दुबारा अच्छा प्रयास करके वीडियो डालें तो आप सभी लाइक और सेयर जरूर किया करें चलिए अगला प्रश्ण प्रश्ण है नात संप्रदाय में हट योग का आर्थ है विकल्प डी सही है दोस्तों विकल्प डी सही हाकार्थ सूर और ठाकार्थ चंद्र दोनों का योग है चलिए इसकी बैख्या देखते हैं गोरकनात के हट योग का उपदेश दिया था हट योगियों के सिद्ध सामन पद्यत के अंसार हाकार्थ सूर और ठाकार्थ चंद्र इन दोनों के योग को ही हट योग कहते हैं गोरक नात ने इने ही खट चक्रों वाला योग मार्ग ही हिंदी साहित में चलाया दोस्तों एक बार फिर से देख लेते हैं गोरक नात ने हट योग का उपदेश दिया हट योगियों के सिद्ध सामन पद्धत के अंसार हाक अर्थ है सूर और ठाक अर्थ है चंद्र इन दोनों योग को ही हट योग कहते हैं गोरक नात ने ही खट चक्रों वाला योग मार्क हिंदी साहित में चलाया था